बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, welcome to smiley food और मैं हूं नाहिद। आज हम बनाएंगे अहमदाबाद के स्ट्रीट फूड में बनने वाला भेजा फ्राई। ग्रीन मसाले वाला भेजा फ्राई तवे पर भूनकर बनाते हैं तो खाने में मज़ा ही आ जाता है। तो चलिए सिर्फ 10 मिनट में बनने वाला जायकेदार भेजा फ्राई किस तरह बनाते हैं देख लेते हैं। भेजा फ्राई बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक बकरे का भेजा ली हूँ और इसकी जो नसें होती है यानी वेंस होती है तो उसे मैंने टूथपिक की मदद से निकाल ली हूँ और इसे 2 से 3 बार मैंने अच्छे से धो ली हूँ। तो बिल्कुल हल्के हाथों से धो लेना है। अब इसे हम थोड़ा सा बॉईल करेंगे। तो एक पतीली में मैंने 2 गिलास पानी गर्म करने के लिए रख दी हूँ। उसमें थोड़ा सा हम नमक डाल देते और थोड़ी सी हल्दी पाउडर भी डाल देते कलर के लिए। पानी देखिए अच्छी तरह से गर्म हो गया है। अब इसमें भेजा डाल देंगे। तो भेजा देखिए बहुत नाजुक होता है तो इसे ज़्यादा हिलाना नहीं वरना टूट भी सकता है। 2 मिनट हो गए, इसे हम पलट लेते हैं और टोटल 4 से 5 मिनट तक इसे तेज़ आंच पे बॉईल करना है। यहाँ पर 5 मिनट हो गए, भेजा हमारा बॉईल हो गया है। गैस बंद कर देते हैं हम और इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। हल्दी से देख सकते हो कि कलर बढ़िया सा आ गया है। अब इसके लिए एक ग्रेवी बनाएंगे तो भेजे को साइड में रख देते हैं। ग्रेवी बनाने के लिए देखिए यहाँ पर थोड़ा सा हरा धनिया लिया है डंडियों के साथ। यहाँ पर अदरक के टुकड़े हैं छोटे छोटे 3 से 4 और 5 यहाँ पर लहसुन की कलियाँ है 5 से 6। तो मिक्सर जार में थोड़ा सा पानी डालकर हम इसे पीस लेंगे। ये देखिए ग्रीन पेस्ट हमारा तैयार है। तो चलिए भेजा फ्राई कर लेते हैं। गैस पे एक तवा रखी हूँ मैंने। भेजा फ्राई तवे पर करते हैं तो बहुत अच्छा बनता है। तो उसमें डालेंगे 2 से 3 चम्मच तेल। तेल गरम हो गया है। यहाँ पर मैंने मीडियम साइज़ की आधी प्याज को एकदम बारीक बारीक काट कर ली हूँ। तो आप चाहे तो थोड़ी प्याज ज़्यादा भी डाल सकते हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्याज को हल्का सा सुनहरी होने तक फ्राई कर लेते हैं। प्याज यहाँ पर हल्की सी फ्राई हो गई है। गैस को धीमा कर देंगे और बॉईल किया हुआ भेजा डाल देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो हमने ग्रीन पेस्ट बनाया है तो ये डाल देते। थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर भी डाल देते। तो 2 पिंच बराबर काली मिर्च का पाउडर। 2 हरी मिर्च को मैंने बारीक काट कर रखी हूँ, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी डाल देते हैं, बिल्कुल थोड़ा सा, और बिल्कुल थोड़ा सा नमक डालेंगे क्योंकि हमने प्याज वगैरह इधर डाली है, पेस्ट डाला है हरे धनिए का। और भेजा बॉईल किया था वो टाइम पे भी थोड़ा नमक डाला था, तो नमक देखकर डाले, खारा ना हो जाए इसके लिए।
ये भेजा आज मैं बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल में बना रही हूँ, जिस तरह से तवे पर वो लोग बनाते हैं ना। अब हम भेजे को तोड़ लेते हैं इस तरह से। तो हल्का हल्का तोड़ना है, अंडे के जिस तरह से टुकड़े होते हैं ना उस तरह से। ये देखिए इतने साइज़ के टुकड़े कर ली हूँ, बहुत ज़्यादा छोटे भी नहीं करना है वरना कीमे की तरह हो जाएगा। और ये जो ग्रीन पेस्ट डाला है ना हमने, तो उसे बहुत ज़्यादा जलाना भी नहीं है, थोड़ा सा कच्चा फ्लेवर होता है ना उसका, तो बहुत ज़्यादा खाने में मज़े का लगता है। तो देखिए ये अंडे की तरह लग रहा है ना, जिस तरह से हम अंडा बनाते हैं। थोड़ी सी मैं कुटी हुई लाल मिर्च भी डाल रही हूँ इसमें, तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो। भेजा तो हमारा गला हुआ ही है, इसीलिए इसे पकाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बस तीन से चार मिनट में ये फ्राई हो जाता है। तो इसे बहुत ज़्यादा हिलाना भी नहीं है हमें। ये भेजा फ्राई काली मिर्च और हरी मिर्च में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होता है। आप इसे चपाती के साथ खाएं, नान के साथ खाएं, किसी भी के भी साथ खाएं, माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। तो ये भेजा फ्राई हमारा तैयार हो चुका है, इसे निकाल लेते हैं हम। मैं गैस बंद कर देती हूँ और इसे एक प्लेट में डिश आउट कर लेते हैं। तो अंडे की तरह ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। काली मिर्च हरी मिर्च का जो हमने इसमें काट कर डाला है तो उससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डाल देते ऊपर से। तो गर्मा गर्म ये भेजा फ्राई हमारा बनकर तैयार है। तो हरी मिर्च और काली मिर्च से अल्हम्दुलिल्लाह इसका जायका इतना ज़बरदस्त लगता है और चार से पाँच मिनट में ये फ्राई हो जाता है। तो कुर्बानी स्पेशल ये आप भेजा फ्राई ज़रूर बनाकर ट्राई करना। हमारे अहमदाबाद के स्ट्रीट फूड में बहुत ही फेमस ये भेजा फ्राई की रेसिपी बनती है। तो उसी तरह से आज मैंने ये बनाकर आपको बताई हूँ। तो तवे पे झटपट बनकर तैयार हो जाता है। बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है ये। और देखिए ग्रेवी भी हल्की हल्की इस पर दिख रही है, बिल्कुल अंडे की तरह इसका टेक्सचर दिख रहा है। तो खाने में बहुत ही मज़ेदार लगता है। जो लोग तीखा चटपटा खाने के शौकीन है ना, तो उनके लिए तो एकदम परफेक्ट रेसिपी है। तो आपने एक बार ज़रूर बनाकर इसे ट्राई करना। तो आप इसे पाव के साथ खाएं, रोटी के साथ खाएं, बहुत ही अच्छा लगता है।
आज की भेजा फ्राई की रेसिपी पसंद आई हो तो Video को लाइक करें, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दे। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआओं में हमें भी याद रखें। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।